ही गाइद वेल्कम तो माई चैनल पूनर्स कीचन और आज हम बना रहे हैं मूंग डाल की वड़ी तो आईए शुरू करते जो बहुत टेस्टी और मज़ेदार बनती है तो आईए शुरू करते तो हमने एक पैन लिया और पैन में डाल एक चमच घी और जिसमें हम ये मूंग डाल वाली जो वड़ी है इसको मैंने थोड़ा सा क्रश कर लिया और इसे हम हलका ब्राउन होने तक सेकेंगे मतलब भूंचेंगे तो ये देखिए हलका ब्राउन हो गया है और अब हम इसे एक तरफ निकाल लेंगे और उसी पैन में हम डालेंगे दो बड़ा चमच ओईल जीरा और थोड़ा सा हींग और इसमें मैंने क्रश किया हुआ टमाटर प्याज लसुन और हरी मर्च है जिसे हम अच्छे से भूंज लेंगे भूंजने के बाद हम इसमें किस दणीए जार देंगे लालमिर्च घनिया पौडर्डर गरम मसाला और हल्दी हैी और नमक स्वादनुसान और इस अच्छे से दो-तीन मिनट तक भूझ लेंगा इसमें हम डाल लेंगे बड़ी और इसे अच्छे से कूकर में भी बना सकती थी लेकिन मुझे वो इजी लगता है और अब हम इसमें पानी डाल देंगे तो देखिए इतनी अच्छी खुश्बू आ रही और हम 3 सीटी लेने तक वेट करेंगे तो अब हमारा कूकर ठंडा हो गया है और इसमें 3 सीटी भी आ गई तो देखिए हमारी सबजी बन के बिल्कुल तयार है आप इसे गरम-गरम चावल के साथ भी खा सकते हैं और रोटी के साथ भी खा सकते हैं यह दोनों के साथी बहुत ही टेस्टी लगती है तो आई होग कि आपको आज की रेसेपी मेरी पसंद आई होगी आप लोग प्लीज शेयर करिए, कमेंड करिए और बताईए आप लोग और क्या देखना चाते हैं